आज भारतिय जन्ता पाट्टी की सरकार ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने अपना ग्यार्मा बजट देश के लोगों के सामने रखा आज का बजट जो भारतिय जन्ता पाट्टी की केंद्र सरकार ने संसद में और देश के सामने रखा ये दिल्ली के लोगों को धोखा देने का बजट है ये दिल्ली की लोगों की उम्मीदों पर ये दिल्ली के लोगों की एस्पिरेशन्स पर पानी फेरने का बजट है हर बार की तरहां भारतिय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार ने दिल्ली के लोगों को उनका हक नहीं दिया आज जो बजट संसद में पेश हुआ उसमें जो दिल्ली के लोगों की डिमांड थी कि जो हम टैक्सेज केंद्र सरकार को देते हैं उसका 5% हिस्सा दिल्ली सरकार को मिलना चाहिए उस डिमांड पर दिल्ली के लोगों को कुछ नहीं मिला शेर इन सेंट्रल टैक्सेज पर दिल्ली का अलोकेशन दो हजार चौबिस पच्चिस के बजट में जीरो है उसी तरहां से दिल्ली के लोगों ने ये डिमांड किया था कि जिस तरहां से देश भर में लोकल बॉडीज को financial allocation, budgetary allocation होता है उसी तरहां से दिल्ली की municipal corporation को भी budgetary allocation होना चाहिए हमने ये demand किया था कि 5% taxes दिल्ली की municipal corporation को भी मिलने चाहिए दिल्ली के लोगों के विकास के लिए लेकिन दिल्ली की municipal corporation को mcd को एक रुपया भी केंद्र सरकार के budget में नहीं मिला ऐसा नहीं है कि केंद्र सरकार ने और राज्यों को share in taxes नहीं दिया जो budget document अभी central government ने बीजेपी की सरकार ने अपलोड किया है उसमें ये पश्ट लिखा है के devolution of states share in taxes इस दो हजार चौबिस पच्चिस के budget में एक लाख चौबिस हजार करोड रुपय अलग अलग राज्यों को दिये गाए एक लाख चौबिस हजार करोड रुपय लेकिन दिल्ली वालों को share in taxes में एक रुपया भी नहीं मिला उसी तरह से grants for local bodies के लिए 82,207 करोड अलग अलग local bodies को urban local bodies, rural local bodies को allocate किये गए हैं लेकिन दिल्ली की municipal corporation को एक रुपया भी इस budget में नहीं मिला ऐसा नहीं है कि दिल्ली के लोग केंदर सरकार के taxes में केंदर सरकार के revenue में contribute नहीं करते हैं बलकि इसका उल्टा है दिल्ली देश के economic growth का एक important engine है दिल्ली हर साल दो लाख करोड से जादा income tax central government को देता है exact figure पिछले साल का अगर हम देखें तो दो लाख साथ हजार करोड दिल्ली के लोगों ने अपनी मेहनत की कमाई से income tax केंदर सरकार को दिया उसके अलावा cgst यानि gst का central share उसमें 25,000 करोड रुपे दिल्ली के लोगों ने केंदर सरकार को दिया यानि कुल मिलाके 2,32,000 करोड के taxes दिल्ली के लोगों ने केंदर सरकार को दिये दिल्ली के लोग क्या मांग रहे थे दिल्ली के लोग मांग रहे थे कि उसका 5% हिस्सा 10,000 करोड रुपे दिल्ली को उसकी infrastructure development के लिए दिया जाए दिल्ली के लोग क्या मांग रहे थे कि उसका एडिशनल 5% हिस्सा दिल्ली की मिनिसिफल कॉर्पोरेशन को दिल्ली की साफ सफाई और संदर्य करण को दिया जाए कुल मिला के दिल्ली के लोग मात्र 20,000 करोड रुपे मांग रहे थे जो हमारे टैक्सिस का सिर्फ 10% है और ये केंद्र सरकार के टोटल बजट इसमार यूनियन बजट 48 लाख करोड का है तो दिल्ली की जो 20 हजार करोड की डिमांड है ये यूनियन बजट का मात्र 0.4% है लेकिन उसके बावजूद भी केंद्र सरकार ने एक रुपया शेर इंड टैक्सिस का नहीं दिया और एक रुपया भी डिल्ली की मिनिसिपल कॉर्पोरेशन को नहीं दिया अब दिल्ली के लोगों के सामने दो मौडल बिलकुल साफ है एक तरफ अर्विंद के जरिवाल जी की सरकार का मौडल है दिल्ली के लोग सालाना 40,000 करोड रुपय टैक्स अर्विंद के जरिवाल जी की सरकार को देती है हॉस्पिटल में फ्री इलाज देती है, 24 घंटे बिजली देती है, एक फ्लायोवर्ज और रोड्स का नेटवर्ट देती है और वहीं दूसरी तरफ दिल्ली के लोग भारतिय जनता पाटी शासित केंदर सरकार को दो लाख बतिस हजार करोड रुपया देते हैं और केंदर सरकार उसमें दिल्ली को क्या देती है, जीरो, निल, बटे, सन्नाटा, कुछ भी नहीं देती है आज मैं भारतिय जनता पाटी को चैलेंज कर रही है कि आपने 2014 में बज़िट पेश किया, 15 में, 16 में, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 और आज 2024 में आपने अपना 11 बज़िट पेश किया मैं भारतिय जनता पाटी को, उनकी केंदर सरकार को ये चैलेंज कर रही है कि पिछले ग्यारा साल में, पिछले ग्यारा बजट में आपने एक काम भी अगर दिल्ली के लिए करके दिखाया है तो आप बताईए, मैं आज चैलेंज कर रही हूँ, भारतिय जन्ता पार्टी शासित केंद्र सरकार के पास सब कुछ है, उनके पास दिल्ली सरकार से जादा पैसा है सब, उनके पास 48 लाख करोड का बजट है, उनके LG साहब दिल्ली में हैं, उनके ऊपर अफसरों का पूरा कंट्रोल है, जब दिल्ली सरकार को सुप्रीम कोर्ट से पावर मिलती हैं तो उस पावर को छीन लेते हैं, कहते हैं हमारे पास पावर है, लेकिन उनके पास पावर होने के बाद, पैसा होने के बाद, LG होने के बाद, अफसर होने के बाद, मैं आज ये दावे के साथ कह रही हूँ कि 11 साल में उन्होंने दिल्ली के लोगों के लिए एक काम भी नहीं किया, ये है भारतिय जंता पार्टी का मॉडर। और दूसरी तरफ हरुण केजरीवाल की सरकार है, जिसके पास सिर्फ सालाना 40,000 करो टैक्स में आते हैं, जिसके पावर छीन भी गई हैं, जिसके पास अफसरों की उपर कंट्रोल नहीं है, जिसके सारे काम रोकने की कोशिश की जाती है, लेकिन फिर मिए अर्विण केजरीव की के इजनाटा पाटी ने उनकी के इंडरा सरकार देए तो आज। ने ब्रयुक्त ने दिल्ली के लोगों को ये दिखा दिया है कि भारतिये जंता पाटी ने उनकी केंद Egyptians के इंदिर सरकार नि आज तक 11 साल में बिली के लिए कुछ नहीं किया है और बजेट ने ये दिखा दिया है कि नहीं भारती जनता पार्टी शासित के इंद्र सरकार पावर होते हुए भी पैसा होते हुए भी दिली के लिए कुछ करने वादी है कि सुवरों है दिल्ली को Central Share in Taxes में एक रुपे का भी Allocation नहीं है देखिए जो Overall Budget है उस पे एक detailed response अभी हम हमारे पार्टी के सांसर रखेंगे लेकिन एक बात बिल्कुल स्पष्ट है ये बात बिल्कुल स्पष्ट है कि ये भारतिय जन्ता पार्टी शासित केंद्र सरकार सिर्फ अपनी सरकार और अपनी सत्ता को बचाने के लिए बज़िट पेश कर रही है देश के लोगों के लिए बज़िट नहीं पेश कर रही आज देश में सबसे बड़ी समस्या है बेरोजगारी इस बज़िट से युवाओं को रोजगार मिरने के लिए कोई कदम नहीं उठाए गए है उनको एक खोखला वादा किया गया है कि हम इंटर्नशिप देंगे पाँच हजार रुपे की तनखवा देंगे क्या ये निर्मला सीता रमन जी का इंटर्नशिप मॉडल भारतिय जनता पार्टी के देश की सेना में लाए हुए अगनीवीर की मॉडल की तरह है जहां पे पैसे भी नहीं मिलते हैं जहां पे आगे कोई बेनिफिट्स नहीं मिलते हैं क्या जिस तरह आर्मी में अगनीवीर लेके आये अब युवाओं को कह रहे हैं नौकरी को हम दे नहीं सकते सिर्फ 5000 रुपे की इंटर्नशिप देंगे आप स्वास्त का बजिट देखने जाईए स्वास्त का बजिट पिछले साल से घट गया है पिछले साल 1.98% अलोकेशन हेल्थ को हुआ था इस बार वह अलोकेशन घट के 1.85% हो गया कहते हैं कि हम अच्छी स्वास्त की सुविधा देंगे कहते हैं आयोशमान भारत के माध्य हम से देंगे आयोशमान भारत का कुल बजिटरी अलोकेशन मात्र 7,200 करोड है जबकि दिल्ली जो इतना छोटा सा राज्य है मात्र 3 करोड की आबादी का राज्य है हमारा है जो हेल्थ का बजिट 9,000 करोड है तो ये साफ दिखता है कि कोई भी केंदर सरकार का इरादा नहीं है कि वो स्वास्ती सुविधा दे केंदर सरकार की एक पीम पोशन स्कीम है जो आंगन वाडियों में खाने में खाने के लिए दी जाती है जिसका एक हिस्सा सेंटरल गवर्मेंट देती है एक हिस्सा स्टेट गवर्मेंट देती है पिछले साल उसका बजटरी आलोकेशन 12,681 करोड था उसको 280 करोड घटाकर 12,400 करोड कर दिया गया है सोशल वेलफेर पे खर्चा कम किया गया है आप देखिए केंदर सरकार जो किसानों को सबसिडी देती थी फर्टिलाइजर सबसिडी को घटाकर 25,000 करोड से सिर्ष 16,000 करोड रख लिया गया है यानि 36% का रिड़क्शन तो ये बिलकुल साफ है कि भारतिय जनता पाटी सिर्फ अपनी सरकार को बचाने के लिए बजट लेके आई है ये बजट युवा विरोधी है ये बजट किसान विरोधी है और इस बजट ने देश की महिलाओं का खर्चा कम किया है देश के बच्चों का खर्च कम किया है और बिलकुल साफ है जो दिल्ली वाले देख रहे हैं कि दिल्ली वालों के साथ अत्याचार जिस तरहां अंग्रेजों के जमाने में भारत का सारा पैसा लूट के ले जाती थी अंग्रेजों की सरकार, अंग्रेजों का राज, उसी तरहां से दिल्ली के लोगों का पैसा लूट के लेके जा रही है भारतिय जनता पार्टी शांसित के इंदर सरकार